Hello my dear students, today we are going to learn Environmental Studies Standard 3, lesson number 16, Sensory Organs. Sensory organs ये कोई हमारे लिए न्यू टॉपिक नहीं है। फर्स्ट स्टैंडर्ड से ही हम लोग Evs में Sensory organs पढ़ रहे हैं। Eyes, nose, ear, skin, tongue, ये सब क्या है हमारे सेंस ऑर्गन्स है, जिससे हमारे सराउंडिंग में क्या हो रहा है उससे हमें पता चलता है। Sensory organs. Okay, can you tell, क्या तुम बता सकते हो? ताई इज ब्लाइंड फोल्डेड। ये जो ताई है वो क्या है, ब्लाइंड फोल्डेड है, मतलब उनके आंखों पर पट्टी बनी हुई है। Then how did she tell what sound she was hearing? तो भी ताई कैसे बता पा रही है कि वो कौन सी आवाज सुन रही है? जैसे कि यहाँ पे ये बच्चा क्या कर रहा है, क्लैप कर रहा है, तो ताई को पता चल रही है कि ये ताली की आवाज है। सीटी बजा रहा है तो भी ताई को पता चल रहा है कि वो सीटी बजा रहा है। कैसे? उनके कानों से। ईयर्स, कानों से हम लोग सुन सकते हैं, तो वो कान से उस आवाजों को सुन रही है जिससे उनको पता चल रहा है, ताई को पता चल रहा है कि ये आवाज किस चीज की है। Okay, what are the different things that Tai has in her hand? ताई के हाथ में क्या है, डिफरेंट थिंग्स हैं। जैसे ये फ्रूट है, ये फ्लावर है। How does the boy guess what they are even when he is blindfolded? और ये जो बॉय है ये ब्लाइंड फोल्डेड है, मतलब अब इसके आंखों पर पट्टी बंधी हुई तो भी उस बॉय को पता चल रहा है कि ये फ्लावर है और ये फ्रूट है, मैंगो है। कैसे पता चला? उसकी नोज की वजह से, नाक की वजह से। हम लोग क्या कर सकते हैं, स्मेल लेते हैं ना, खुशबू लेते हैं हम लोग किसी भी चीज की, किससे लेते हैं? हमारे नाक से लेते हैं, नोज से लेते हैं। तो उससे उसे पता चल गया कि ये फ्रूट है और ये फ्लावर है। ओके, सो नोज भी क्या हो गया हमारा, सेंसरी ऑर्गन्स हो गया। Both of them are blindfolded now. अब यहाँ पर क्या हो गया, ताई भी ब्लाइंड फोल्डेड है और ये बॉय भी ब्लाइंड फोल्डेड है। But they can tell which is a woolly sweater and which is a cotton shirt. लेकिन फिर भी ये लोग बता पा रहे हैं कि ये वुली स्वेटर कौन सा है और कॉटन शर्ट कौन सा है। How do they do that? उन्होंने ये कैसे किया? जब हम लोग किसी चीज को टच करते हैं तो हम लोगों को पता चल जाता है। तो स्किन क्या है, हमारा सेंसरी ऑर्गन है, जिसकी इस स्किन की वजह से टच करने से उनको पता चला कि ये कॉटन है और ये वुली स्वेटर है। Okay, You can also try this and other simple experiment with the permission of your elders. आप लोग भी क्या कर सकते हो, ऐसे ही एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हो, लेकिन उसके लिए पहले आपको अपने बड़ों की, अपने एल्डर्स की परमिशन लेनी होगी। ओके, कैन यू टेल, क्या तुम बता सकते हो what is the colour of a raw mango, कि कच्चे आम का कौन सा कलर होता है? यस, ग्रीन, है ना, ग्रीन कलर होता है। अरिप मैंगो, पके हुए आम का कैसा कलर होता है? Yellow. How did you know that? अब ये चीज आप लोगों को कैसे पता चली? हमने उस मैंगो को देखा। सो आईज भी क्या हो गए, हमारे सेंस ऑर्गन्स हो गए। Okay, what is the taste of salt? अब नमक का टेस्ट कैसा होता है? खारा होता है ना, तो ये कैसे पता चला? हमारी टंग से। ऑफ शुगर, शुगर का टेस्ट मीठा होता है, ये भी कैसे पता चला? टंग से। How did you know that? हमारी जबान से हमें पता चल गया कि ये मीठा है न, शुगर, और सॉल्ट क्या है? सॉल्ट क्या है? खारा है। ओके, तो टंग भी क्या हो गई हमारी? Sense organs. Okay, now see a new term. अब यहाँ पर हम लोगों को न्यू टर्म बता रहा है, Sensory organs and sense organs. An organ that tell us about our surroundings. हमारे जो ऑर्गन्स होते हैं वो क्या करते हैं, हमें हमारे सराउंडिंग के बारे में, हमारे आसपास जो चीजें हैं उसके बारे में हमें बताते हैं। Our eyes, ears, nose, tongue and skin are our sense organs. अब यहाँ पर भी हम लोगों ने देखा पहले eyes, ears, nose, tongue, skin, ये सबसे हम लोगों को हमारे सराउंडिंग में जो भी हो रहा है उससे हमें पता चला, तो इसलिए ये सब क्या है, हमारे सेंस ऑर्गन्स है। Okay, our five sensory organs. अब यहाँ पर हमें बता रहा है हमारे पांच Sensory organs. इमेजिन, अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इमेजिन करना है। You are walking along the road, there is a ditch ahead. अब क्या बता रहा है यहाँ पर कि आप लोग एक रोड पर चल रहे हो और वहां पर एक डिच है, एक खड्डा है। You see it and you will walk around it. और फिर आप लोगों ने अब यहाँ से आप लोग चलते हुए आ रहे हो, अभी आपने ये देख लिया तो आप लोग क्या करोगे, इसके साइड में से होकर ऐसे आ जाओगे। What would happen if you do not see the ditch? क्या होगा अगर आपने उस डिच को देखा ही नहीं, तो आप क्या हो जाओगे, उसमें गिर जाओगे। You are playing in your neighbourhood, suddenly you hear the thunder.
अभी आप लोग क्या कर रहे हो? अभी आप पड़ोस में ही कहीं खेल रहे हो, ठीक है, और क्या हो गया, अचानक से बिजली चमकने लगी, थंडर, बिजली चमकने लगी, तो आप क्या करोगे? You are able to run reach your house before it begins to rain. तो बिजली कड़क कड़कने की आवाज सुन के आप क्या करोगे? फटाफट से अपने घर पर आ जाओगे ताकि आप भीगने से बच जाओ। What would happen if you do not hear the thunder? क्या होगा अगर आपने थंडर नहीं सुना? तो हम लोग क्या हो जाएंगे? बारिश में भीग जाएंगे, या फिर हमें बारिश में भीगते हुए ही अपने घर आना पड़ेगा। It is necessary for us to know what is happening in around in our surrounding. इसलिए क्या है, ये बहुत जरूरी है कि हमारे आसपास में जो भी हो रहा है वो हमें पता रहे। It help us to decide what to do in any situation. ये जो हमारे सराउंडिंग में जो भी चीजें हो रही है ये हमें पता रहता है, इसलिए हम, उससे हमें क्या हेल्प मिलती है कि हम लोग डिसाइड कर पाते हैं कि हमें कब क्या करना है और कौन सी सिचुएशन में हमें क्या करना है। Okay, and we can keep our self safe, और उससे हम लोग अपने आप को बचा सकते हैं। How do we sense what is happening around us? हमें कैसे सेंस होता है कि हमारे आसपास में क्या हो रहा है? It is our eyes, ears, nose, tongue and skin which tell us about our surroundings. ये किस वजह से हो रहा है? हमारे आईज की वजह से, ईयर्स, नोज और टंग एंड स्किन की वजह से हमें पता चल रहा है कि हमारे आसपास में क्या हो रहा है। Therefore they are called our sensory organs. और इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं? Sensory organs, क्योंकि इन ऑर्गन्स की वजह से हमारे, हमारे आसपास में, हमारे सराउंडिंग में जो भी हो रहा है वो हमें पता चल जाता है और उसी से हम लोग क्या करते हैं, टाइम पर एक सही डिसीजन ले पाते हैं। ओके, कैन यू टेल, क्या तुम बता सकते हो? Number one, name the things in the picture from their outline. ये पिक्चर्स हैं, इसकी खाली आउटलाइंस है, तो हम लोग क्या बता सकते हैं कि कौन सी पिक्चर्स है? Yes, this is kite, this is गधा, arrow, moon, fan, sword, cap, umbrella. Number two, name the things in the picture and their colours. अब यहाँ पर जो पिक्चर्स है ये हम लोग क्या कर सकते हैं, इसे देखकर हम लोग बता सकते हैं कि इसका कलर कौन सा है, इसका नाम क्या है। Orange, letter box, crow, rainbow, lantern and tomato. ये ऑरेंज कलर का है, this is red and black, this is grey and black, और ये विबग्योर, यानी पूरे सेवन कलर्स होते हैं हमारे रेनबो में। और दिस इज लेंटर्न, तो ये तो कलरफुल है, येलो, रेड, ग्रीन, बहुत सारे कलर्स यूज हुए हैं। और दिस इज टोमेटो, तो टोमेटो में क्या है, रेड कलर है और ग्रीन कलर है। Okay, eyes, it is with our eyes that we can see. ये क्या है, हमारी आंखें, जो आंखों से हम लोग क्या कर सकते हैं, हर चीज को देख पाते हैं। We can tell the colour of the things we see. हम लोग क्या कर सकते हैं, जब कोई चीज को हम लोग देखते हैं तो हम लोग उसका कलर भी बता पाते हैं। We can tell their shape. We can also guess the distance of things from us. अब क्या हम लोग उसका कलर भी बता पाते हैं, उसका शेप क्या है वो भी बता पाते हैं और डिस्टेंस भी बता पाते हैं। जैसे ये डिस्टेंस के लिए आपको देखो, ये दो ट्रेन यहाँ पर हम लोग बता सकते हैं ना कि ट्रेन बहुत दूर है, यहाँ पे ट्रेन क्या हो गई है, नजदीक आ गई है। ओके, ट्राई दिस. अब यहाँ पर एक गेम के बारे में बोला है कि हम लोग ऐसे भी ट्राई कर सकते हैं। Play a game. Curvy point, कर pointy tiger claws peeping out of padded paws. Every student will get a turn to be it. It will face the blackboard and cover his her eyes. The teacher selects five other students from their own place. Each of these five children will take turn to say loud and clear, curvy pointed tiger claws peeping out of padded paws. It must listen carefully and guess whose voice it was. If he, she is right, everyone claps. If he, she guesses the names of all five children, he, she gets a pat on the back from the teacher. अब यहाँ पर क्या बोल रहा है, टीचर ने क्या किया है, बच्चे को बोर्ड की साइड टर्न कर दिया और उन्होंने पांच बच्चे क्या कर लिए, चूज कर लिए टीचर ने। अब उसमें से बच्चे लोग बोलेंगे curvy point tiger claws peeping out of padded paws, ऐसा कोई भी एक बच्चा बोलेगा और फिर इस बच्चे को क्या करना पड़ेगा, उस आवाज को से पहचानना है। अगर उसने पांचों बच्चे लोग को पहचान लिया तो पीछे टीचर क्या करेगी, फिर उसके पीठ पे से शाबाशी देते ना हम लोग, वैसा टीचर देगी। ओके, तो ये एक गेम है जिसे आप लोग ट्राई कर सकते हो।
Ears. We hear with our ears. Ears हमारे कानों से हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी भी चीज को सुन सकते हैं। Mainly we come to know what a person is saying to us. फिर से हम लोगों को क्या पता चलता है कि सामने वाला जो इंसान है वो क्या बोल रहा है। The ears also tell us whether the sound we hear is sweet or harsh. हमारे जो ईयर्स होते हैं, जो हमारे कान होते हैं, वो हमें बताते हैं कि ये जो आवाज़ एक आई है, ये आवाज़ अच्छी है या बुरी है। They can tell us whether the sound is that of a bird or an animal. फिर इसी से हम लोगों को पता चलता है हमारे ईयर्स से कि ये एक एनिमल का आवाज़ है या एक बर्ड का आवाज़ है। Is that of a bird or animal. They also tell us which direction a sound is coming from. और उससे हम लोगों को ये भी पता चलता है कि ये आवाज़ किस साइड से आ रही है। Why is mother saying don't eat this mango? Mummy ने क्यों कहा कि ये मैंगो को मत खाओ? Nose. We can smell with nose. हम लोग क्या कर सकते हैं, अपनी नोज से स्मेल कर सकते हैं। We perceive the smell of a fragrant flower or incense stick because of the nose. Again, it is the nose which tell us that there is a foul smell in the air or that the food is spoiled. At such times we can take proper precautions. Nose की वजह से क्या होता है, हम लोगों को पता चलता है कि ये स्मेल कैसी है, अच्छी है या बुरी है। और अगर एयर में, हवा में अगर कोई अच्छी खुशबू है तो भी हमें पता चलती है, और कुछ खराब रहती है तो भी वो हमें पता चलती है। और अगर खाना, जब खाना स्पॉइल हो जाता है, खराब हो जाता है हमारा खाना, तो इसकी स्मेल से ही हम लोगों को पता चलता है कि ये खाना जो है वो खराब हो चुका है। सो इससे हम लोग क्या कर सकते हैं, राइट टाइम पे हम लोग कोई भी डिसीजन ले सकते हैं। जैसे अभी हम लोगों ने चेक किया खाना खराब हो गया तो हम लोग तुरंत ही दूसरा खाना भी बना सकते हैं। तो इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, उस खराब खाने को खाने से बच सकते हैं। Use your brain power. यहाँ पे आपको अपना ब्रेन पावर यूज करना है। In summer how can we tell without even looking outside that is raining nearby? What would be the benefit of knowing the direction from which a sound comes? What's the solution? अब यहाँ पे सॉल्यूशन बताना है। There is a foul smell in the house. A food item is giving out a rotten smell.
Tongue. Tongue. We can taste with our tongue. Tongue से क्या होता है, हमें किसी भी चीज का टेस्ट पता चलता है। Sugar and jaggery are sweet. गुड़ और शक्कर जो होता है वो क्या होता है, मीठा होता है। Bitter gourd is bitter. करेला क्या है, कड़वा है। Lemon and raw mangoes are sour. नींबू और कच्चा आम कैसे होते हैं, खट्टे होते हैं। Salt is salty. Salt कैसा होता है, खारा होता है। It is due to the tongue that we know these taste. और हम इसी तरह हमारे टंग की वजह से हमें सारे टेस्ट के बारे में पता चला। If we eat a chilli, अगर हम लोग मिर्ची खा लेते हैं, our tongue gets a burning sensation. तो इसलिए हमें क्या लगता है, हमारी जबान जो है वो जल गई है। We say that the chilli is hot. तो उससे हम लोग क्या कहते हैं, chilli is hot. Try this. अब यहाँ पर हमें बोल रहा है ट्राई करो। अनदर गेम, एक और एक गेम है यहाँ पर, feel it to find out. हमें क्या करना है, फील करना है और उसे फाइंड करना है। You can play this game with four और फाइव ऑफ your friends. ये गेम जो आप लोग अपने चार से पांच दोस्तों के साथ खेल सकते हो। Take a big cardboard cartoon, make a hole in a one of the sides just big enough for your hand to go through. Place some small things in the box, for example an eraser, a coin, a piece of pencils and pebbles, a tamarind seeds, etcetera. आप लोगों को क्या बोल रहा है यहाँ पर, या आप चार से पांच दोस्तों के साथ खेल सकते हो ये गेम। उसके लिए आपको क्या करना होगा, एक कार्डबोर्ड पेपर लेना होगा और उस cardboard paper, cardboard, cardboard box लेना होगा। उस कार्डबोर्ड बॉक्स में आपको क्या करना है, होल करना है और होल इतना ही बड़ा होना चाहिए जिसमें से आपका हाथ अंदर जा सके। और उसके अंदर हम लोगों को क्या करना है, डिफरेंट डिफरेंट छोटी छोटी चीजें रखनी है, जैसे शार्पनर, इरेजर, स्टोन्स, इमली की जो बीज होती है वो, छोटी पेंसिल, इस तरह से हम लोगों को सारा सामान क्या करना है, अंदर रखना है। Take turns at a playing this game. Put your hands through the hole. Pick up one thing and guess what that object is only by feeling it. Name the object before taking it out. Then take it out and show the others what it is. तभी फिर आप लोगों को क्या करना है, ये सब सामान आप लोगों ने बॉक्स के अंदर रख दिया। उसके बाद ऐसे आपको अंदर बॉक्स के अंदर हाथ डालना है और उसमें से उठाना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने ये पेंसिल उठा ली तो अंदर ही आपको उसको टच करके उसको फील करना है और बताना है कि ये क्या है, एक पेंसिल है। और फिर उसी ऑब्जेक्ट को आपको बाहर निकाल के सबको दिखाना है। अगर आप राइट रहे तो आप विनर हो जाएंगे। ऐसे करके या करके ही आपको अपने सारे फ्रेंड्स के साथ ये गेम खेलना है।
Skin. We can, we we come to know if something we touch is hot or cold, rough or smooth because of our skin. हमारी जो स्किन है उससे हम लोगों को पता चलता है कि कोई चीज ठंडी है, गर्म है, रफ है या स्मूथ है। ओके, जैसे ये इसमें भी फोटो में भी हमें दिखा रहा है कि वो टच करके देख रहे हैं पानी ठंडा है या गर्म है। Coordination in our movement. We carry out many task. For every task we make a different kinds of movements. हम लोग क्या करते हैं, बहुत सारे टास्क करते हैं और हर टास्क में हम लोग क्या करते हैं, बहुत सारी अलग अलग मूवमेंट करते हैं। We use different parts of our body for these different movements. और डिफरेंट डिफरेंट वर्क करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, अपने बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स का यूज करते हैं। The woman in this picture is roasting some peanuts in a pan. अब यहाँ पर ये क्या है, वुमेन है जो क्या कर रही है, पीनट्स को, सेंगदाने को क्या कर रही है, रोस्ट कर रही है। Which part of her body is body is she using? और वो अपने बॉडी के कौन से पार्ट्स का यूज कर रही है? Her head is bent forward. इसका जो सर है वो आगे की तरफ थोड़ा झुका हुआ है। She is holding the pan. और उसने क्या किया है, पेन को पकड़ा है। Steady with the tongs in her left hand. और उसने इस टोंग को क्या किया है, पकड़ को क्या किया है, लेफ्ट हैंड में पकड़ा है। With the spatula in her right hand is stirring the peanuts in the pan. और राइट हैंड में उसने स्पैचुला पकड़ा है, चम्मच पकड़ा और उसको क्या कर रही है, वो पीनट्स को स्टर कर रही है। Her eyes are on the pan. और उसकी आंखें जो क्या है, उसकी नजरें पेन में है। She is watching to ensure that the peanuts are properly roasted. और वो क्या कर रही है, देख रही है कि पीनट्स प्रॉपरली अच्छे से रोस्ट हुए हैं या नहीं। Well roasted peanuts have a typical savoury flavour. When her nose gets that smell, she is going to put off the gas stove. अब क्या होता है, जब पीनट्स रोस्ट हो जाते हैं तो उसमें से एक अलग थोड़ी सी जो उसकी जो स्मेल होती है, जो खुशबू होती है, वो थोड़ी सी अलग हो जाती है। तो जब उसके वो उसकी जो स्मेल होती है, जब वो उसके नोज में जाती है तो उसे पता चल जाता है कि ये स्टर हो चुके हैं। तो उस वक्त वो क्या करेगी, गैस का फ्लेम ऑफ कर देगी। You can see that several parts of her body needed to work together smoothly. तभी आप लोगों ने देखा एक पीनट स्टर करने के लिए उसके बॉडी के कितने पार्ट्स यूज हुए, जिसकी वजह से उसने क्या किया, इजीली वो पीनट्स को स्टर कर पाई। If they were not coordinated she would fumble. The peanuts might spill. They may be overdone or they may not get roasted well enough. और अगर ये कोऑर्डिनेशन ना होता, यानी उसके बॉडी के सारे जो पार्ट्स हैं, इसके बॉडी के जो सारे पार्ट्स हैं, अगर वो एक साथ वर्क ना कर रहे होते तो क्या होता, या तो पीनट्स जल जाते या तो वो अच्छे से पकते ही नहीं। We need coordination to get any task done smoothly. इसीलिए हम लोगों को कोई भी टास्क करने के लिए क्या करना पड़ता है, कोऑर्डिनेशन करना पड़ता है, जिससे क्या होता है हमारा टास्क स्मूथली हो जाता है। Lack of coordination gives rise to mistake और muddles. Use your brain power. यहाँ पे भी हमें क्या बोल रहा है, ब्रेन पावर का अपने यूज करने। How are movements coordination when stitching clothes a sewing machine. अब यहाँ पे क्या बोल रहा है, मशीन पे जब कपड़ा सिलते हैं कौन कौन से कोऑर्डिनेशन होते हैं वो हमें बताना है। ओवरकमिंग डिसेबिलिटी। अब यहाँ पे क्या बता रहा है, disabilities. If a part of our body does not function well, हमारे बॉडी के जो, जो बॉडी जो होती है वो पूरी तरीके से फंक्शन करती है, लेकिन कोई कोई लोग ऐसे होते हैं जिनकी बॉडी पूरी तरीके से फंक्शन नहीं करती। We face many difficulties if our eyes do not function well. कभी हमारी आंखें अगर अच्छे से काम ना करें तो हमें क्या करना पड़ता, क्या होता है, बहुत सारी डिफिकल्टीज यानी बहुत सारी मुश्किलों को फेस करना पड़ता है। वी कैन नॉट सी प्रॉपरली, हमें हर चीज सही से नजर नहीं आती। If our ears do not work as they should, we can not hear well. अगर हमारे कान सही से काम नहीं करेंगे तो हम लोग क्या कर पाएंगे, हर चीज को अच्छे से नहीं सुन पाएंगे। In such a situations our movements are not smooth. इन सारी सिचुएशंस में क्या होता है, हमारी जो मूवमेंट्स होती है वो स्मूथ नहीं होती। We find it difficult to do things on our own. तो इसलिए क्या होता है, हमें खुद से ही कोई भी काम करने पे फिर मुश्किल हो जाती है, डिफिकल्टीज हो जाती है। But such situations can be overcome. Some disabilities, disabilities can be कर, जिसकी वजह से हम लोग हमारी लाइफ स्मूथ नहीं होती। लेकिन अभी जब वो मेडिकल ने हमारे इतनी तरक्की कर ली है तो इसकी वजह से क्या हो गया है, बहुत सारी डिसेबिलिटीज को हम लोग मेडिकल ट्रीटमेंट से क्या कर पाते हैं, कंट्रोल कर पाते हैं। In some matters we can take the help of other people. अगर ऐसा कुछ होता है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, दूसरों की मदद ले सकते हैं। Often some special devices can be used to overcome the disabilities. और जो स्पेशल डिवाइसेस हैं, यानी जो अभी बहुत सारी चीजें हैं जो जैसे अभी जो लोग सुन नहीं सकते उनके लिए मशीन आती है, उस मशीन को लगाने से क्या हो जाता है, उन लोग आसपास में जो भी हो रहा है उस आवाज को सुन सकते हैं। तो इसीलिए उससे, उस मशीन से उन्होंने क्या किया, अपने उस डिसेबिलिटी पे कंट्रोल कर लिया। Then it becomes possible to carry out our own tasking independently. अब उसकी वजह से क्या हो गया, वो अपने काम इजीली कर पाए। तो ये हम लोगों को किस वजह से मिला, मेडिकल ट्रीटमेंट की वजह से, राइट। तो इसी से उन्होंने क्या कर पाया, अपनी उस डिसेबिलिटी पे कंट्रोल कर लिया और वो अब क्या कर सकते हैं, अपने काम को इंडिपेंडेंटली कर सकते हैं। If we can not see well we can use spectacles. If we can not see the see at all we can make use of sounds or feels with the hands to get things done. You might have seen a blind person using a white cane. Blind people use a cane to feel the way in front of them. The sounds they hear around them also help them to know the situations around them. Thus they can make their way independently even on an crowded road full of traffic. अगर किसी की आंखें वीक होती है तो वो क्या करते हैं, स्पेक्स पहन सकते हैं, चश्मे की हेल्प ले सकते हैं, ऐसा भी कर सकते हैं। और अगर किसी को बिल्कुल ही नजर नहीं आता तो उन लोगों के पास एक स्पेशल स्टिक होती है वाइट कलर की, उससे क्या होता है, उन लोग अपने आसपास में जो भी चीज़ें उससे उन लोग अंदाज़ा लगा पाते हैं। और उन लोग रोड पे चलने के लिए भी जो वाइट कलर का ऐसे बना हुआ होता है, वो जो थोड़ा होता है ना खुरदुरा सा होता है, जिससे उन लोगों को आगे कौन सा रास्ता है वो पता चलता है। या फिर अगर हम लोग ही कभी किसी ऐसे लोगों को देखते हैं जो ब्लाइंड है और उनको हेल्प की ज़रूरत होती है तो हम लोग भी कर देते हैं, तो हमें ऐसा दूसरों की हेल्प भी करनी चाहिए। अगर कोई नीडी पीपल है, कोई ज़रूरतमंद है, तो जैसे रोड क्रॉस करा दिया किसी को, जैसे उनको नहीं दिखाई देता है तो रोड क्रॉस करा दिया, तो इस तरह से सारी चीज़ें हमें अपनी डेली लाइफ में करनी चाहिए अगर हम कर सकते हैं तो। A person who can not hear well can use a hearing aid. अगर कोई है जो सुन नहीं सकता, जैसे आप लोगों को मैंने बताया, जैसे कोई सुन नहीं सकता तो लोग क्या करते हैं, इस मशीन का यूज कर सकते हैं, तो जिससे क्या होगा, उसके आसपास में जो भी हो रहा है वो उसे इजीली सुन पाएंगे। Those who can not hear at all can use sign language. In some cases a surgery can help person to hear. तो अगर और जो लोग ऐसे हैं जिन ये मशीन भी नहीं यूज करते, तो लोगों के लिए क्या होती है, साइन लैंग्वेज होती है। वो क्या करते देखो, इस तरह से इशारे करते हैं और एक दूसरे से बात करते हैं। तो ये क्या है? साइन लैंग्वेज है। या फिर कभी कभी क्या होता है, सर्जरी करने से भी वो सारी चीज़ें ठीक हो जाती है। मतलब मेडिकल हेल्प लेके भी, मेडिकल ट्रीटमेंट लेकर भी क्या कर सकते हैं, उस डिसेबिलिटी को कंट्रोल किया जा सकता है। If there is a defect in the leg, अगर किसी के पैरों में तकलीफ है, डिफेक्ट है, a special wheel chair can be use. तो उनके लिए क्या होती है, एक स्पेशल व्हील चेयर होती है। Then the defect in the legs is no more hurdle. तो इससे क्या हो जाता है, फिर उनकी जो डिफेक्ट है पैरों में वो ज़्यादा उनको परेशान नहीं कर सकते, क्योंकि अगर वो चेयर पे बैठ गए तो वो अपनी सॉरी ऐसी ही साइकिल पर बैठ गए तो व्हील चेयर पर बैठ गए तो वो खुद ही जहाँ उन्हें जाना है वो जा सकते हैं। डू you know, क्या आप लोगों को पता है? और Arunima Sinha is a young woman from Uttar Pradesh. Once when she was 22 years old, she was traveling on the train, on a train. यहाँ पे मैं एक स्टोरी बता रही हूँ। उत्तर प्रदेश की एक लड़की है, जब वो 22 इयर्स की थी तो वो ट्रेन में क्या कर रही थी, ट्रेवल कर रही थी। She had to fight off some thieves. उसको क्या करना पड़ा था, ट्रेन में कुछ चोर से उसकी फाइटिंग हो गई थी। In the scuffle she was thrown off the train. Another speeding train run over her. She was seriously injured. तो उसकी वजह से उसे क्या हो गया था, बाद में जब उसकी फाइटिंग हो गई थी उसके बाद उसने ट्रेन से क्या कर दिया, जंप कर दिया। और उसके बाद जब वो जंप कर दी तो सामने से दूसरी ट्रेन आई और वो उसके ऊपर से चली गई और वो बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हो गई। Doctor saved her life. Doctor ने उसकी जान बचा ली। But they had to cut off her right leg. लेकिन उनको उसका जो सीधा पैर था उसे काटना पड़ा। While she was in the hospital many people would come to see her. जब वो हॉस्पिटल में थी तो बहुत से लोग आते थे और उसे देखते थे। Each person would worry about her future. और हर किसी को क्या था, उसके फ्यूचर की टेंशन थी। But Arunima resolved that she would never give up. और अरुणिमा क्या थी, वो बहुत ब्रेव थी। उसने डिसाइड कर लिया कि वो क्या करेगी, उसकी इंजरी, जो उसकी इंजरी है उस पर वो कंट्रोल कर लेगी और उसने कभी गिव अप नहीं किया। She would achieve something so extraordinary that no one could ever say she was helpless. और वो बिल्कुल नहीं चाहती थी कि कभी वो ज़रूरत पड़े उसको किसी की, कोई उसको हेल्प करे तभी वो कुछ काम कर पाए।
Doctors gave her an artificial leg. Doctors ने क्या कर दिया था, उसको एक आर्टिफिशियल लेग लगा दिया था, वरना जो, जो उसका ओरिजिनल पैर था वो तो कट गया था। तो डॉक्टर ने क्या कर दिया था, वहां पे एक नकली पैर लगा दिया था। As soon as she, she got used to her new legs, she began to train for mountaineering. Just 1 year after her accident, she climbed on one of the high peaks in her in the Himalayas. The very next year, she climbed Mount Everest, the highest peak in the world. तो फिर उसने क्या कर लिया, अपने उस एक, एक पैर तो उसका नकली था, उस एक पैर से ही वो क्या कर ली, सबसे पहले उसने हिमालय पे चढ़ी। उसके बाद वो कहाँ गई, माउंट एवरेस्ट भी उसने पार कर लिया। माउंट एवरेस्ट पार कितना, हम तो हमारे दोनों पैरों से भी नहीं चढ़ सकते, लेकिन उसके अंदर इतनी ताकत थी कि वो अपने एक नकली पैर के सहारे क्या करी, उसने माउंट एवरेस्ट क्रॉस कर लिया। What can we learn from Arunima story? तो हम लोगों ने अरुणिमा की स्टोरी से क्या सीखा? कोई भी डिसेबिलिटी को हमें इतना बड़ा अपने लिए नहीं कर लेना चाहिए कि जिससे हमारा, हमारी जिंदगी रुक जाए। और कोई भी डिसेबिलिटी इतनी बड़ी नहीं हो सकती कि हम लोगों को जो अचीव करना है वो हम अचीव ना कर पाए। Okay, what we have learn, हमने क्या सीखा? Our sense organs tell us about the situations all around us. The eyes, ears, nose, tongue and skin are, are our five sensory organs. We can see with our eyes, hear with our ears, smell with our nose. We taste things with our tongue and feel them with our skin. When we work, we need to have coordination in all the tasks. Difficulties may arise due to lack of coordinations. If any organs does not function well, we may face difficulties in doing our work. We must not give up in the face of difficulties. They can be overcome. ये जो पूरे पॉइंट्स हमें दिखाया गया है, जो हम लोगों ने सीखा, ये हम लोगों ने इसका पूरा Explanation लेसन में देख लिया है। Okay, now see, always remember, हमें हमेशा याद रखना है, even if there is a disability in any organs, हमारे किसी भी ऑर्गन्स में अगर कोई डिसेबिलिटी है, we can find a way out of the that difficulties. तो हमें क्या करना है, उस डिसेबिलिटी को लेकर टेंशन में होकर नहीं बैठना है, बल्कि हमें नए रास्ते निकालना है कि उस डिसेबिलिटी को हम हमारे कैसे कंट्रोल कर सके। We can learn to be self, self reliant. Okay, we completed our lesson here.
Exercise, exercise के जो भी Question and Answers हैं इसका एक अलग video है, उस video का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Okay, thank you.